जय हिंद। CISF LDC ASI 2019 का टेस्ट सीरीज जो है स्टार्ट हो रहा है new batch. 9 February exam date declare हो गया है और EXAM जो है वो अभी ऑफलाइन ही होगा, रिटन टेस्ट होगा, ऑफलाइन होगा। जो अभी आपका जो मैसेज आया था, एक लेटर आया था डिपार्टमेंट से, तो आपने देखा होगा कि उसमें सीबीटी जिक्र नहीं था, रिटन टेस्ट था, तो ऑनलाइन नहीं होगा, सीबीटी ही हो, आ, आपका ऑफलाइन ही होगा, ठीक है। तो अब जो नए बच्चे स्टूडेंट्स कॉल कर रहे हैं टेस्ट सीरीज के लिए कि सर हमें टेस्ट सीरीज करवा दो, टेस्ट सीरीज करवा दो, ठीक है। ऑलरेडी जो बैचेस फुल हो चुके हैं उसमें अब आपका एडमिशन नहीं हो सकता, क्योंकि ऑलरेडी व्हाट्सएप में क्या होता है 257 से ज़्यादा स्टूडेंट एक उसमें आ नहीं सकता ग्रुप में, ठीक है। तो जो नए स्टूडेंट हैं जिनको CISF LDC ASI का टेस्ट सीरीज चाहिए, तो हम लोगों ने अभी नाइन, नाइन जनवरी से स्टार्ट कर रहे हैं, 9 जनवरी 2020 से टेस्ट स्टार्ट कर रहे हैं। कब तक? 7 फरवरी 2022 तक, और लास्ट के 2 दिन चलेगा बस करंट अफेयर, करंट अफेयर, ठीक है। तो पूरे एक महीने का टेस्ट टोटल आपको इसमें 30 टेस्ट पेपर मिलेगा, ठीक है। तो आपके 170 मार्क्स जिन्होंने प्रिपरेशन नहीं भी किया है अभी तक, तो उनके लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल होगा। 170 मार्क्स तक वो पहुंच सकते हैं। यदि इन टेस्ट पेपर्स को भी आप ढंग से कर लोगे तो सिलेक्शन होने के चांसेस आपके बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएंगे, इन्हेंस हो जाएंगे, ठीक है। और जिन्होंने मॉक टेस्ट पेपर ले रखा है उनको तो टेस्ट पेपर मिल रहा है उनके ग्रुप में, वो मिलता रहेगा, उनको ये टेस्ट पेपर परचेज करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वो फ़ोन करके परेशान ना करें। जिन जो न्यू स्टूडेंट जिन्होंने PENDRIVE नहीं ले रखा है, टेस्ट सीरीज में नहीं ले रखा है और कॉल कर रहे हैं कि सर हमें टेस्ट सीरीज प्रोवाइड किया जाए, तो उनके लिए ये ग्रुप है जो 9 जनवरी से स्टार्ट होगा, ठीक है। अब इस ग्रुप में देख लो आप, 9 जनवरी से 7 फरवरी तक आपको टोटल रेगुलर 30 टेस्ट मिलेगा, डेली टेस्ट। तो उसमें क्या होगा, डेली आपको twelve ten o'clock, sorry ten A M, ten A M आपको टेस्ट पेपर मिल जाएगा। किसमें? ग्रुप CISF ग्रुप का नाम होगा CISF test group 6, ठीक है। तो CISF test group sorry 5 में, CISF test group 5 में आपको सुबह 10 बजे पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगा टेस्ट पेपर का। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी टाइम फ्री हो उसमें आप अपना टेस्ट पेपर कर लें। इवनिंग में 8 पीएम को आपको आंसर सीट 8 से 9 पीएम के बीच में answer, answer with video discussion, एक एक QUESTION का वीडियो डिस्कशन, डिस्कशन आपको अपलोड कर दिया जाएगा आपके ग्रुप में, वहाँ से आप डिस्कशन देख लें, वीडियो देख लें, जहाँ जो प्रॉब्लम हो वो आप टीचर से पूछ भी सकते हैं कि सर ग्रुप, ग्रुप में लिख के कि सर मुझे ये QUESTION नहीं आया, तो टीचर आपको फिर से उसे बता देंगे, ठीक है। टेस्ट पेपर कुछ इस तरह का होगा, आप टेस्ट पेपर देख लो, ये रहा टेस्ट पेपर, ठीक है। तो इस तरह से टेस्ट पेपर होगा, इसमें आपका 50 QUESTION जो है मैथ्स का, ठीक है, 50 QUESTION रीजनिंग का, जैसे आपके डि-, आ, आ, आता है EXAM, ठीक है ना, वैसा ही 50 QUESTION जो होगा वो ENGLISH का, और 50 QUESTION होगा जिसमें आ जाएगा जीके और आपका CISF Act and Rule, ठीक है। तो इस तरह से ये QUESTION पेपर्स होंगे, ठीक है, हिंदी ENGLISH दोनों में जिस तरह से आपके EXAM में आता है ठीक वही उसी लेवल का वैसा ही, ठीक है। तो यदि इतना आप प्रिपेयर कर लोगे तो आराम से 170, 175 तक आप पहुँच जाओगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका, मैंने टाइमिंग बता दिया आपको, डिस्कशन का टाइमिंग बता दिया, आ, total number of test paper बता दिया। 9 को ग्रुप स्टार्ट होगा, 7 फरवरी तक ये ग्रुप चलेगा। टोटल आपको 30 टेस्ट मिलेंगे, ठीक है। इसका फी कितना होगा, तो फी होगा इसका 1500। फी आपको 1500 है, जिसमें आपको टोटल 30 टेस्ट पेपर मिलेगा, 30 टेस्ट पेपर्स आपको मिलेगा विद वीडियो डिस्कशन, और आपका जो डाउट है वो भी आप पूछ सकते हो, ठीक है। यदि सपोज करो ज़्यादा डाउट होगा तो उसका ये कर लेंगे कि उस डाउट का भी एक क्लास बना के संडे संडे को जो ज़्यादा डाउट होगा उसका एक, आ, क्लास दे देंगे, आ, आ, वीडियो अपलोड कर देंगे, मतलब ऑनलाइन क्लास नहीं, उसको वीडियो बना के अपलोड कर देंगे उन डाउट्स का, तो सारे स्टूडेंट्स का वो डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और लास्ट के 2 दिन करंट अफेयर होगा 8 तारीख को, सॉरी आठ एक करंट अफेयर देखो, इस जो 30 टेस्ट पेपर होगा इसमें सारे में करंट अफेयर्स होगा, तो करंट अफेयर अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, उन्हीं करंट अफेयर को रट लेना। फिर भी 8 तारीख को हम लोग कोशिश करेंगे कि सुबह जल्दी से जल्दी जो है करंट अफेयर, या 7 तारीख को रात में ही करंट अफेयर जो इंपॉर्टेंट है वो और डाल दिया जाए। लेकिन जो 9 से 7 तारीख तक जो 30 टेस्ट होंगे जीके का, उसमें करंट अफेयर रहेगा, उन करंट अफेयर को भी आप ढंग से करना, ठीक है ना। तो ये सारा आपका शेड्यूल है। फी आप जो है हमारे अकेडमी पे आके, जो स्टूडेंट अकेडमी पे पहुँचे थे और उनका फी सबमिट हो गया, उनका तो नाम ऐड हो जाएगा, ठीक है ना, तो उनको दोबारा आने की जरूरत नहीं है। The academy edu, C S F camp Mahipalpur के पास आ सकते हैं, कालिंदी कुंज मेट्रो स्टेशन के पास आके फी सबमिट कर सकते हैं। ये हमारा नंबर है, फ़ोन नंबर। जो स्टूडेंट नहीं आ सकते वो ऑनलाइन इस बैंकिंग डिटेल पे फीस सबमिट कर सकते हैं अपना फिफ्टीन हंड्रेड, ये ट्रिपल जीरो है, ठीक है ना। फीस सबमिट करके अपना एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है ना। फ़ोन पे गूगल पे यूज़ करते हैं तो ये नंबर यूज़ करेंगे। फ़ोन पे पे आपको banking name Rakesh Kumar Thakur show करेगा। गूगल पे पे हमारे अकेडमी का नाम शो करेगा the academy edu, the academy edu. देखना ब्लैक बोर्ड पे लिखा हुआ आ जाएगा the academy edu Google Pay में, और फ़ोन पे में राकेश कुमार ठाकुर शो करेगा, ठीक है। पे करने के बाद आप, यदि आप ऑनलाइन पे करते हो तो पे करने के बाद उसका स्लिप, अपना नाम, CISF LDC 2019 और इस नंबर पे आप उसको व्हाट्सएप कर दो। ये सारा प्रोसेस कंप्यूटराइज है। जैसे ही आप व्हाट्सएप करोगे ग्रुप में नंबर ऐड हो जाएगा और नाइन जो बताया आपको डेट नाइन जनवरी 2022 से आपको टेस्ट पेपर मिलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब उससे पहले आप ये कॉल करके मत परेशान करना कि सर अभी तक टेस्ट पेपर नहीं। नाइन तारीख को जो आपका डेट दिया हुआ है, जो टाइम शेड्यूल है, उसी टाइम में आपको सारे टेस्ट पेपर्स मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अभी भी कोई डाउट रह गया है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो और पूछ सकते हो, चाहे मैं उठाऊंगा चाहे रोशन सर उठाएं, आपको आपके डाउट को क्लियर कर देंगे। Thank you, best of luck.